दुनिया भर में कई अजीब और अनोखी शादी होती रहती है, लेकिन तमिलनाडु में एक ऐसी शादी हुई जिसके बारे में आपने कभी नहीं सुना होगा। इस शादी में दूल्हा दुल्हन ने पानी के 60 फीट नीचे जाके रस्में पूरी की। जी हां, आपने सही सुना, ये शादी चिन्ना दुरई और श्वेता नाम के कपल्स की थी। श्वेता ने बताया कि जब चिन्ना दुरई ने समुद्र के बीच में इस तरह से शादी का प्रस्ताव रखा तो उन्हें अजीब लगा। पहले वो डर रही थी, लेकिन बाद में जब चिन्ना दुरई ने उनसे बात की तो वो राजी हो गई। वहीं तिरुवन्नमलई के रहने वाले चिन्ना दुरई ने कहा कि उन्हें बचपन से ही स्विमिंग का शौक था। वो 12 साल से स्कूबा डाइविंग कर रहे हैं। दोनों को इस तरह की शादी का आइडिया उनके ट्रेनर अरविंद अन्ना ने दिया था। उन्होंने पानी के नीचे 45 मिनट बिताए। उन्होंने पहले श्वेता को पानी के अंदर ही बुके देकर शादी के लिए प्रपोज किया। प्रपोजल के बाद दोनों ने एक दूसरे के गले में माला पहनाई, समुद्र को साक्षी मानकर कस्में खाई और सात फेरे लिए। सोशल मीडिया पर भी ये शादी खूब चर्चा में है।